नमस्कार, मैं हूं देवांशु, आप देख रहे हैं News4Nation। आरजेडी के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव दिल्ली के एम्स में भर्ती हैं, जहां पर उनका इलाज चल रहा है और लगातार स्वास्थ्य लाभ भी उन्हें हो रहा है। इस बीच आज Sharad Yadav Lalu Yadav से मिलने के लिए, उनका हालचाल पूछने के लिए दिल्ली के एम्स पहुंचे। ये तस्वीरें उस वक्त की है जब लालू प्रसाद यादव से Sharad Yadav मुलाकात कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं। जो तस्वीरें में साफ तौर पर दिख रहा है कि लालू प्रसाद यादव जो हैं उनका स्वास्थ्य पहले से बेहतर हो रहा है। Sharad Yadav के साथ साथ उनके विरोधी खेमे यानी कि जेडीयू संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष Upendra Kushwaha ने भी लालू प्रसाद यादव से आज मुलाकात की है, जिसकी जानकारी खुद आज Upendra Kushwaha ने अपने Twitter अकाउंट पर दिया है। Upendra Kushwaha अपने Twitter अकाउंट पर लिखते हैं कि लालू से मिलने की जानकारी Upendra Kushwaha ने Twitter के माध्यम से दिया है। Upendra Kushwaha Twitter पर लिखते हैं कि आज मैंने अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान दिल्ली जाकर श्री लालू प्रसाद यादव जी से मुलाकात की, उनका हालचाल जाना, स्थिति में काफ़ी सुधार है, उनके जल्द स्वस्थ होने की कामना है। Upendra Kushwaha का ये ट्वीट जिसमें कि साफ तौर पर वो जिक्र करते हैं कि लालू प्रसाद यादव की जो स्थिति है उसमें काफ़ी सुधार हो रहा है। आपको बता दें कि लालू प्रसाद यादव की तबीयत खराब है, वो दिल्ली के एम्स में भर्ती हैं और लगातार उनसे मिलने का सिलसिला जो है नेताओं का लगातार जारी है। इसी कड़ी में आज जो है वो Sharad Yadav पहुंचे और Sharad Yadav जैसे ही मिलकर निकले लालू प्रसाद यादव से, तो थोड़ी देर बाद Upendra Kushwaha भी उनसे मिलने के लिए पहुंचे। तो कुल मिलाकर कहा जाए कि लालू प्रसाद यादव की तबीयत जो है वो धीरे धीरे ही सही पर सुधर रही है। आपको बता दें कि अब जो समस्या लालू प्रसाद यादव को है वो कंधे की हड्डी की है, जो अपनी जगह से थोड़ी खिसकी हुई है। डॉक्टरों ने साफ तौर पर कहा है कि कुछ दिन अपने आप यह ठीक हो जाएगा। कमर दर्द के लिए पैर का एक्सरसाइज बताया गया है। वहीं लालू प्रसाद यादव पहले की तरह अब तीन बार भोजन कर रहे हैं, कोई परहेज नहीं है। शुगर लेवल भी एक सौ नब्बे और बीपी सामान्य है जो बताया जा रहा है। वहीं डॉक्टरों की माने तो सीढ़ियों से गिरकर गिरने का असर उनकी किडनी और दिल पर नहीं पड़ा है, उनके सारे अंग पहले की तरह ही काम कर रहे हैं। तो कुल मिलाकर कहें आज Sharad Yadav और Upendra Kushwaha ने Lalu Yadav से मुलाकात की दिल्ली के एम्स में और लगातार राहत की बात यह है कि लालू प्रसाद यादव की तबीयत जो है वो पहले से बेहतर हो रही है। फिलहाल अभी तक के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News4Nation।